सुप्रभात विद्यार्थियों, आप सभी विद्यार्थियों का हिंदी कक्षा में स्वागत है। आज हम हिंदी पाठमाला में पिता का पत्र पुत्री के नाम पाठ पढ़ेंगे। सभी विद्यार्थी अपनी हिंदी पाठमाला मिशिका की पुस्तक निकाल लीजिए। पृष्ठ क्रमांक सौ पर आ जाइए। पाठ चौदह, पिता का पत्र पुत्री के नाम। तो बच्चों, पिता जो होते हैं वह अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। एक पिता चाहे अपने बच्चों के पास हो या दूर, वह हमेशा बच्चों को अच्छी बातें सिखाना चाहते हैं। नेहरू जी ने पत्र के माध्यम से इंदिरा जी को क्या समझाया, आइए पढ़कर जानें। तो बच्चों, सबसे पहले पत्र किसने किसको लिखा है? पत्र जवाहरलाल नेहरू जी ने इंदिरा जी को लिखा है। जवाहरलाल नेहरू जी क्या लिखते हैं, आइए पढ़ते हैं। प्रिय इंदिरा, नैनी, 26 अक्टूबर 1930। तो बच्चों, यह पत्र कब लिखा गया है? यह पत्र 26 अक्टूबर 1930 को लिखा गया है। जन्मदिन पर तुम्हें कई उपहार मिलते रहे हैं, शुभकामनाएं भी दी जाती रही हैं, पर मैं इस जेल में बैठा तुम्हें क्या उपहार भेज सकता हूँ? हाँ, मेरी शुभकामनाएं सदा तुम्हारे साथ रहेंगी। तो बच्चों, जवाहरलाल नेहरू जी इस समय कहाँ है? जवाहरलाल नेहरू जी इस समय जेल में बैठे पत्र लिख रहे हैं। वे कहते हैं कि जन्मदिन पर तुम्हें कई उपहार मिलते रहे हैं। किसे कहते हैं? वे इंदिरा जी को कहते हैं कि जन्मदिन पर तुम्हें कई उपहार मिलते रहे हैं, शुभकामनाएं यानी आशीर्वाद भी दी जाती रही हैं, पर मैं इस समय कहाँ हूँ? मैं इस समय जेल में बैठा हूँ और तुम्हें क्या उपहार भेज सकता हूँ? लेकिन हाँ, मेरी शुभकामनाएं, आशीर्वाद सदा तुम्हारे साथ रहेंगी। क्या तुम्हें याद है कि जॉन ऑफ आर्क की कहानी तुम्हें कितनी अच्छी लगी थी? तुम स्वयं भी तो उसकी तरह बनना चाहती थी, पर साधारण पुरुष तथा स्त्रियां इतने साहसी नहीं होते। वे तो अपने प्रतिदिन के कार्यों, बाल बच्चों तथा घर की चिंताओं में ही फंसे रहते हैं। परंतु एक समय ऐसा आ जाता है कि किसी महान उद्देश्य की पूर्ति के लिए सभी लोगों में असीम उत्साह भर जाता है। साधारण पुरुष वीर बन जाते हैं। साधारण पुरुष वीर बन जाते हैं और स्त्रियां वीरांगनाएं। तो बच्चों, इंदिरा जी को किसकी कहानी अच्छी लगी थी? इंदिरा जी को जॉन ऑफ आर्क की कहानी अच्छी लगी थी। और इंदिरा जी किसकी तरह बनना चाहती थी? Indira ji Joan of Arc की तरह बनना चाहती थी। किंतु जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि साधारण पुरुष तथा स्त्रियां जो होती हैं वह इतने साहसी यानी इतने हिम्मत वाले नहीं होते। वे किसकी, वे किसमें फंसे रह जाते हैं? वे अपने प्रतिदिन के कार्यों, बाल बच्चों तथा घर की चिंताओं में ही फंसे रह जाते हैं। कौन फंसे रह जाते हैं? साधारण पुरुष तथा स्त्रियां घरों की चिंता, प्रतिदिन के कार्यों, बाल बच्चों, इन सब में फंसे रह जाते हैं।
किंतु एक समय ऐसा आ जाता है कि किसी महान उद्देश्य की पूर्ति के लिए सभी लोग क्या कर देते हैं? सभी लोगों में इतना उत्साह आ जाता है कि वे साधारण स्त्रियाँ पुरुष कैसे बन जाते हैं? साधारण पुरुष तथा स्त्रियाँ जो होते हैं, वीर और वीरांगनाएँ बन जाती हैं। ठीक है बच्चों? आजकल हमारे भारत के इतिहास का निर्माण हो रहा है। बापू जी ने भारतवासियों के दुखों को दूर करने के लिए आंदोलन छेड़ा है। मैं और तुम बहुत ही भाग्यशाली हैं कि यह आंदोलन हमारी आँखों के सामने हो रहा है और हम भी इसमें कुछ भाग ले रहे हैं। एक महान उद्देश्य हमारे सामने है, हमें इसकी पूर्ति के लिए बहुत कुछ करना होगा। तो बच्चों, किसका निर्माण हो रहा है? भारत के इतिहास का निर्माण हो रहा है। और भारत के इतिहास का निर्माण करने में सबसे सर्वप्रथम कौन आगे बढ़ा है? भारत के इतिहास का निर्माण करने के लिए बापू यानी महात्मा गांधी जी आगे बढ़े हैं। उन्होंने आंदोलन क्यों छेड़ा है? उन्होंने भारतवासियों के दुखों को दूर करने के लिए आंदोलन छेड़ा है। और इंदिरा जी और जवाहरलाल नेहरू जी अपने आप को भाग्यशाली क्यों कह रहे हैं? वे अपने आप को भाग्यशाली इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आंदोलन उनके आँखों के सामने हो रहा है और वे भी इस आंदोलन में कुछ ना कुछ भाग ले रहे हैं और एक महान उद्देश्य उनके सामने हो रहा है। और वे कहते हैं कि हमें इसकी पूर्ति के लिए बहुत कुछ करना होगा, यानी हमें इसे पूरा करने के लिए बहुत कुछ। अब सोचना यह है कि इस महान आंदोलन में हमारा कर्तव्य क्या है, इसमें हम किस तरह भाग लें। परंतु जो कुछ भी हम करें, हमें इतना स्मरण रखना चाहिए कि उससे हमारे देश को हानि न पहुँचे। कई बार हम संदेह में भी पड़ जाते हैं कि हम क्या करें, क्या न करें। यह निश्चय करना कोई सरल कार्य नहीं है। जब भी तुम्हें कोई ऐसा संदेह हो तो ठीक बात का निश्चय करने के लिए मैं तुम्हें एक छोटा सा उपाय बताता हूँ। तुम कोई भी कार्य ऐसा न करना जिसे दूसरों से छिपाने की इच्छा तुम्हारे मन में उठे। किसी बात को छिपाने की इच्छा तभी होती है जब तुम कोई गलत कार्य करती हो। बहादुर बनो और सब कुछ स्वयं स्वयं ही ठीक हो जाएगा। यदि तुम बहादुर बनोगी तो तुम ऐसी कोई बात नहीं करोगी जिससे तुम्हें डरना पड़े या जिसे करने से लज्जित होना पड़े। बच्चों, किसका निर्माण हो रहा है? भारत के इतिहास का निर्माण हो रहा है। आंदोलन किसने छेड़ा है? आंदोलन बापूजी ने यानी महात्मा गांधी जी ने छेड़ा है। आंदोलन क्यों छेड़ा गया है? आंदोलन भारतवासियों के दुखों को दूर करने के लिए छेड़ा गया है। और यह किसकी आँखों के सामने हो रहा है? यह जवाहरलाल नेहरू जी के और इंदिरा जी के आँखों के सामने हो रहा है। वे अपने आप को क्या मान रहे हैं? वे अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली मान रहे हैं क्योंकि भारतवासियों के दुखों को दूर करने के लिए जो आंदोलन छेड़ा गया है, वह उनके आँखों के सामने हो रहा है और वे किसी न किसी प्रकार से कुछ न कुछ भाग इस आंदोलन में ले रहे हैं और उनके सामने यह जो उद्देश्य है, महान उद्देश्य, वह पूरा हो रहा है और वे उसे पूरा करने के लिए कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। आगे नेहरू जी कहते हैं कि हम इस आंदोलन में भाग कैसे लें, हमारा इस आंदोलन में क्या कर्तव्य हो, इसके बारे में हमें सोचना चाहिए। और वे कहते हैं कि यह सब इस आंदोलन में भाग लेने से पहले हमें यह बात याद रखनी चाहिए कि हमारे देश को किसी तरह से हानि ना पहुँचे, यानी हमारे देश को किसी प्रकार का नुकसान ना पहुँचे। जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि कई बार हम संदेह यानी शक में पड़ जाते हैं कि हम क्या करें क्या न करें, यह निश्चय करना कोई सरल कार्य नहीं है। तो जवाहरलाल नेहरू जी कहते हैं कि इंदिरा जी इंदिरा गांधी को समझाते हुए कहते हैं कि यदि तुम्हें कभी ऐसा कोई संदेह महसूस हो तो निश्चय करने के लिए मैं तुम्हें एक छोटा सा उपाय बताता हूँ। कौन किसे उपाय बता रहा है? जवाहरलाल नेहरू जी इंदिरा गांधी जी को उपाय बताते हैं कि कि तुम कोई भी कार्य ऐसा न करना जिसे दूसरों से छिपाने की इच्छा तुम्हारे मन में उठे। किसी बात को छिपाने की इच्छा कब होती है बच्चों? किसी बात को छिपाने की इच्छा तभी होती है जब तुम कोई गलत कार्य करते हो, तभी तुम्हें छिपाने की इच्छा होती है। तो इसलिए हमें कैसा बनना चाहिए? इसलिए बहादुर बनो और सब कुछ स्वयं ही ठीक हो जाएगा। यदि तुम बहादुर बनोगी तो तुम ऐसी कोई बात नहीं करोगी जिससे तुम्हें डरने, डरना पड़े या जिसे करने से लज्जित होना पड़े। तो ये कौन समझा रहा है? जवाहरलाल नेहरू जी इंदिरा जी को समझा रहे हैं कि तुम कोई भी ऐसा कार्य न करना जिसे छिपाने की तुम्हें इच्छा तुम्हारे मन में उठे। किसी बात को छिपाने की इच्छा मन में कब उठती है? जब हम गलत कार्य, जब तुम गलत कार्य करती हो तब मन में छिपाने की इच्छा उठती है। तो क्या बनना चाहिए हमें? तो इंदिरा जी को कैसे बनने के लिए कहा जा रहा है? इंदिरा जी को बहादुर बनने के लिए कहा जा रहा है। और उसके बाद क्या हो जाएगा? उसके बाद जो भी कार्य होगा वो सब कुछ स्वयं ही ठीक हो जाएगा। इसलिए जवाहरलाल नेहरू जी इंदिरा जी को क्या बनने के लिए कह रहे हैं? जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू जी इसलिए जवाहरलाल नेहरू जी इंदिरा जी को बहादुर बनने के लिए कह रहे हैं ताकि वह ऐसी कोई बात नहीं करेंगी जिससे उन्हें डरना पड़े या जिसे करने से उन्हें लज्जित होना पड़े। तुम्हें यह तो मालूम ही है कि बापूजी के नेतृत्व में स्वतंत्रता का जो आंदोलन चलाया जा रहा है, उसमें छिपा रखने जैसी कोई बात नहीं है। हम तो सभी काम दिन के उजाले में करते हैं। तो बच्चों, जवाहरलाल नेहरू जी इंदिरा जी को याद दिलाते हुए कहते हैं कि तुम्हें तो पता ही है कि देश में जो आंदोलन चलाया जा रहा है वह किसके नेतृत्व में हो रहा है। यह जो आंदोलन है वह बापूजी के नेतृत्व में हो रहा है। यह आंदोलन किसके लिए है? यह आंदोलन भारतवासियों के दुखों को दूर करने के लिए किया गया है और इस आंदोलन को छिपा रखने जैसी कोई बात नहीं है। हम तो सभी काम किसके कहाँ कब करते हैं? हम तो सभी काम दिन के उजाले में करते हैं। अंत में जवाहरलाल नेहरू जी इंदिरा जी से विदा लेते हुए कहते हैं कि अच्छा बेटी, अब विदा। भारत की सेवा के लिए तुम बहादुर सिपाही बनो, यही मेरी शुभकामना है। तुम्हारे पिता जवाहरलाल नेहरू। तो बच्चों, जवाहरलाल नेहरू जी किससे विदा ले रहे हैं? जवाहरलाल नेहरू जी पत्र की समाप्ति करते हुए इंदिरा जी से विदा ले रहे हैं और वे कहते हैं कि भारत की सेवा के लिए तुम कैसी बनो? बाहर भारत की सेवा के लिए तुम बहादुर सिपाही बनो, यही मेरी शुभकामना है। तुम्हारे पिता जवाहरलाल नेहरू। तो बच्चों, नेहरू जी ने इंदिरा जी को बहादुर बनने को क्यों कहा है? नेहरू जी ने इंदिरा जी को बहादुर बनने के लिए इसलिए कहा है ताकि वे भारत की सेवा कर सके और एक बहादुर सिपाही बन सके। ठीक है बच्चों, तो इस तरह आज हमने पिता का पत्र पुत्री के नाम पाठ पढ़ा। इस पत्र के माध्यम से हमने यह जाना कि किस तरह से हमारे देश में आंदोलन किया गया और सत्य अहिंसा के मार्ग पर चलते हुए इस आंदोलन को बापूजी ने किस तरह से पूर्ण करने के लिए अपना योगदान दिया। तो बच्चों, आज हमने पिता का पत्र पुत्री के नाम पाठ पढ़ा। इसी के आधार पर आपको असाइनमेंट दिया जाएगा, जिसे पूर्ण करके आज शाम पाँच बजे से पहले जमा करना होगा। धन्यवाद।